अगर एक बिहारी को एक बात समझ में आ जाए तो पूरा भारत बदलाव कर सकता है वो उदारण के दोर पर यह सतिन परसाजी यहां खड़े हुए है और मेरा मकसद है अब मैं बात समझाऊंगा सिर्फ एक को मुझे नहीं मालूम कौन सी कुर्शी पर कहां बैठा हुआ है मुझे नहीं मालूम कहां बैठा हुआ है और अगर एक को समझ में आ गई तो बहुत बड़ा इतियास बनेगा ध्यान से समझना कान लगा के पूरे ठीक है यह बात मेरे अपलाइन ने मुझे समझाई थी मेरे आदमी अपने जीवन गरस्ट जीवन जीता है और आप भी जEMAघे आहसे पॉलएं यह क्या की और घ्रस्यी वृषयी दिखा दो सबका नारा है घ्रस्ट जीवन में में हम दो हमारे दो हमारे दो हमारे दो तो हमारे दो की जगा हमारे तीन भी हो सकते हैं कोई दिकत की बात नहीं कि कई बार गलती हो जाती है है लेकिन उन्होंने मेरे को बोला कि मादोजी ग्रस्त जीवन जी हो गई बिल्कुल सर और आप मास्टर जी हो अगर 40,000 सेलरी कमाओगे और आप ने बोला कि घर में दो बच्चे हैं एक सोनू आ गया एक मोनू आ गया या चिंकी आ गई एक पिंकी आ गई तो 40,000 की सेलरी है आप क्या करोगे कोई भी दुनिया का माबाब आप दो जगे बाट देता है 20,000 यहां पर और 20,000 यहां पर और उन्होंने दो जगे पर बाट दिया और उन्होंने यह देखा जैसी सेलरी होगी वैसा परिवार को खर्चा दिलाता है उसी तरह के खिलोने आएंगे उसी तरह के टुशन की फीस होगी उसी तरह के स्कूल होगा उसी तरह के कपड़े होगे उसी तरह की सौपिंग होगी उसी तरह की सुविदाएं होगी किसी वेक्ती की सेलरी अगर 80,000 है तो टूशन पढ़ाने वाला मास्टेजी की फीज ज़्यादा होगी स्कूल का स्टेंडर्ड ज़्यादा होगा और रख रखाओ ज़्यादा होगा मकान और बड़ा होगा तयारियां और बड़ी होगी सुविदाएं और ज़्यादा होगी अगर कोई 10,000 कमाता होगा तो 10,000 के साफ से होगा बोलो हागी ना समझ में आता रहे तो बस बताते रहे ना अपने साफ से जो भी है अब उन्होंने मुझे समझाया कि मादव जी आपकी सेलरी 40,000 है तो 40,000 के साफ से आप अपने दोनों बच्चों में 20,000,000 बाट दोगे मैं बिल्कुल सर सही आपने सही बोला तो कितने साल बाटोगे तो मैं बोला कम से कम 20 साल तो पढ़ाएंगे इनको बच्चों को हरा आदमी अपने बच्चों को 20 साल तो पढ़ाता ही है आप समझ में आया आप समझ में आया कि ध्यान से सुन रहे थे लोग क्यों सही कहा हुँ न इसलिए जोर से नहीं बोल रहे थे बहुत ध्यान से सुन रहे थे इसलिए 20 साल तक बढ़ाते हैं तो कौन कोई नोकरी वाले व्यक्ति बताएगा कि दोनों बच्चों को जब 20 साल तक हम देख रहे करते हैं तो उसके पीछे हमारा मकसद क्या होता है पहला मकसद होता है कि बुड़ापे का सहरा बनेगा क्या यह बास सही है क्या बनेगा बुड़ापे का सहरा बनेगा नमबर वन और नमबर टू कोई भी दुनिया को माबाप यह चाहता है कि वो बुड़ापे का सहरा बनने के अलाबा नाम रोशन करेगा नाम रोशन करेगा दो चीज़ें और इन दोनों चीज़ों को पाने के लिए हम दोनों बच्चों पर 20 साल तक investment करते हैं निवेश करते हैं कि दो लोग बोलते हैं कि ये जो दो उम्मीद करते हैं गारंटेड पूरी हो जाएंगी क्या दोनों उम्मीद हैं पूरी होंगी get earning अरे बच्चे तो अपने है न संसकार दो आप दे रहे हो ना बच्चों कर दो उरंट को नहीं है हो भी सकती नहीं हो सकती है तो यह क्या GET जानु कीशिए को ऩॉमतिके दो embracing पिछा हुआइ द्यान से भी समझना है और जोर से बोलना भी है है थे क् onlyंटिंअ कि नहीं बहुत बहुत है बच्चों मार्केट है कि यह कि बच्चों पर लगाया धन बच्चों-बकिया हुआ University मार्केट कि तरह है बच्चों के ऐसा है शेर मार्केट है पूरा हो भी सकता है और मार्ण हो सकता तो एक जो शेर मार्केट में फंड्स में, मिचल फंड्स में जो पैसा लगाता है तो उस व्यक्ति को कोई इन्वेस्टर सला देता है कि एसे बताया जाता है जो सलाकार होते हैं निवेश वाले वो बताते हैं कि अपना गारंटेट वाला विवस्था भी कर लो कुछ ने कुछ तो वो हमको उन्होंने बताया कि एक काम करो सेफस ओप बिजनिस को अगर घर में दो बच्चे हैं दो के लाव अगर तीसरा बच्चा भी किसी के यह हो गया हो जाता है कि नहीं हो जाता कि हमने तो 40,000 सेल्री थि 20,000 यहां खर्च कर दी क्योंकि बिना प्लानेंग के हुआ प्लानेंग थी नहीं तो इसके लिए फाइनेंसल प्लानेंग भी नहीं है तो क्या बोलोगे इसको यह बोलोगे तो महँत करो भाई हमसे गलती हो गई ऐसे बोलोगे पर मंदर छोड़के आओगे मजित छोड़के आओगे गुरदवारे चोड़के आओगे अनातास्तरम छोड़के आओगे रोड़ छोड़ दोगे या इसको भी पालोगे और बिना किसी बेदवाव के या भेदवाव से तो कैसे करते हम पहले 40,000 divided by 2 था क्योंकि सोनु मौनु तो थे अब 40,000 divided by कितना हो गया तीन हो गया तो अब यहां 20-20,000 कि जगए कितना कितना हजार कर दोगे आप आप 13-13,000 का इंवस्मेंट कर दोगे है ना तो अब क्या होगा अगर खिलोना यहां पर आएगा सोनूं के लिए तो मोनूं के लिए भी आएगा तो छुटूं के लि अगर दूद में बादाम इसके लास में होगा तो इसके में भी होगा और इसके में भी होगा अगर खिलोना इसके लिए आएगा तो यहां भी आएगा और यहां भी आएगा क्या बास सही है बच्चों में अंतर नहीं करते सपोज किसी के बच्चा भी छोटू हुआ ही नहीं ह to एक काम करो बग्वान ने आपको छोटू दे दिया है इसको सेबस आप छोटू की तरह मान लो सेव सप को है eld号 करो लिए ऐसे मुझे समझाया सेबस्व 익 практически मान लो तीसरे बच्चे की तरह मान जैसे पिलान देखता है, ऐसे गायव होता है, जैसे कहीं दिखाई नहीं देता, अंतर ध्यान हो जाता है, पकड़ने से पकड़ में नहीं आता है, लेकिन जब वरस्ति किसी ने दे दिया, आपको सेफ सॉप जोइन कर लिया, सेफ सॉप को छोटू माल लो, छोटू, मतलब ती हिम्मत है, बीस साल पालते हैं, बीस साल, बीस साल, और इसको, बीस साल, और सेफ सॉप को बीस साल पालने की जुरूत नहीं है, सेफ सॉप के लिए दस साल, कितने, दस साल, दस, सेफ सॉप को दस साल पालना है, फिर देखना, पाल लों कैसे, जितना ख्याल बच्चे का, उत तो उतना ही 40 प Props जितना समेंस को समें इसको जितना खर्चा संकंद की ऊपर इतना खर्चा सब्चा ओब यानि दूद यह पिये अधन नहींत चब्स नहीं पैषान लगो बहुतकरने के लिए पैसा नहीं है दंढ़ रहा है गोद ले लिया न तीसरे बच्चा अंतर नहीं कर सकते जो उस बच्चे पर जे इस बच्चे पर वो इस बच्चे पर भी होगा और तीसरे बच्चे को आपने 10 साल पाल लिया तो देखना पहले 20 साल के बाद जब मेचुरिटी का टाम आया इससे बोला हम ने कर दो कि वह जी बापू बोल रहे हैं 20 साल खर्चा किया अब बोल रहे हैं हाँ जी लाओ 20 साल पूरे हो गए मेरी मेचुरिटी विवस्था क्या हो यह बताओ यह क्या बोल रहा है पापा फारम बर्राओं हूं कि छूता उतार कि इसमें लगाने कडिल करता है अब फारंब रहा है इतना पेसा खर्चा कर दिया भी फारंब भरावी तक इस दूसरे बैटी के रहा है यह यह बोल रही है और आप यहां गई चोटू के पास किसके बास बोलो चोटू के बास कि अरे क्या हो ताइग रो उसको रोने दो नो सगा मैं छुट हुआ बैटने आप लुट जाओ और आपका ध्यान जिस मायक पर चिला रहा हूं इधर नहीं है वह उदर रो रहा हुआ उस पर ध्यान है इधर दियान दो ना ति जोर से में चिला रहा हूं मेरी वाज पर ध्यान भी बाट कहानों और दो से अम्हाइगा अचे ओसेशमा सटकी जा रही है और यह देखो श्रों बोला फॉर दूसरे बोला बटिया आने परम भर रही हूं पापा तीसरे वाले के拍 està जिन साल बात दस साल के बाद इसके बुजा पोटू दस साल हो गए बता क्या पर विस्ता है तो पहले दस साल में को बताएगा दस साल बात 2013 में कितनी की टीम होगी आपकी कौन बताएगा कि कोई है इमत किसी बताने की चलो खड़ाओ के बता कितनी टीम होगी 2030 तक मनियम दसलाक होगी यह इसके बलॉण है व्लसे नहीं कर रहे कोई और आलका बदा बता भूलो इस या चलब बटचा यह आगे आगे-आधा है पीक्षवालों से तो सुझेंगे कि कोई समझदार आदें बताओ यह तो अनाडी है बताओ कोई समझदार वहीं पीछे जो अपने आगो ज्यादा समझदार मानता हो वह पताओ बस बस हो गया रुक जाओ एक लाट हाँ यह समझदार लग रहा है मेरे को दूर से असल में पता नहीं क्या है कि नहीं अच्छा कि 30,000 की होगी अभी कितनी है अभी दस्की है इसलिए 30,000 की आवरेज जाओं चलना विचारेगा चलो बेढ़ जाओ साबास बहुत बढ़ ग्रेट अच्छा यह डेली काम करते रहोगा मैनत करते रहोगा तो भी 30,000 रहेगी अचलो आज की साब से सोच रहा ना यह है तो कई लोग 10,000,000 बोल रहे हैं कई लोग 30,000 भी बोल रहे हैं तो बीच महान नहीं बढ़ेगी ना तो बीच कितना माल लें एक लाग मान सकते है यह जाएे हैं तो एक लाग कमलो दस higher करी टीम पर हमारी जो इंकम होती हो कितनी होती है 50.000 तो एक लग की परकशाए के आमदन होगी हमारी ये तो भी फट्ष परचेस और रिपरचेज और ट्रपल सी मिला के पांच-क्रोरोव जाएगी तुमल्ट कितनी हो गई है प्लैस्पांच फ्लैस्पांच दस करूड हो जाएगी एक तो दस साल के बाद ये छोटू ने बोला कि पापा इससे बोला कि क्या है दस साल हो गए ये बोलेगा पापा ये लो 10 करोड रुपे का पेमेंट फिलाल ये पकड़ो उम्मिद गया की थी दो चीज़ों की उम्मिद गी थी और ये दोनों दीदी को और भाईया को बोल देना दुनिया के किसी भी यूनिवर्स्टी में एड़िसर ले ले छोटू तयार है जिन्दावाद है और इसके अलावा ये बोलता है कि जीवन भर इसको कोई नोकरी करने की जुरुत नहीं है इन दोनों के लिए छोटू जिन्दावाद है अब मैं आपसे प्रशन करता हूँ क्या बुडापे का सारा बन गया कर नहीं बन गया छोटू और क्या नाम रोशन कर रहा है कि नहीं कर रहा है आपका कि दोनों को भी ना उदर भेज देगा रहा है इंजरोबर में और जहां पूलों को भेज सकता है इतनी दम दर रखता है लेकिन इस छोटू को पालना पड़ता है छोटू को पालना पड़ता है नोकरी करने के लिए मैं 8 गंटा देता हूँ तो इस वाली नोकरी को करने के लिए क्यों नहीं 8 गंटे दे सकता हूं में इस बिजनिस में सहय क्या आप लोगों के बाद जाओगे बात करोगे वो जादा जादा rejection की बात करेगा no बोलेगा no बोलता है इसको भी जानकारी नहीं है आपको जानकारी इसलिए आप यस बोलते हो जिस दिन उसको जानकारी हो जाएगी तो वो नो भी यस में बदल जाती है हमारा काम क्या है जानकारी देते रहना और आए तो बस नहीं तो नेक्स भारत दुनिया का पो टेंशल के मामले में नंबर बन देश है पुरी दुनिया में एक ऐसा देश है जहांपर सब चैना यहांपर णार यह इस है जानकारी जानकारी बड करने वाला डारक्शेलंग ब falt P. नमबर दूसरे पर चाइना है पॉपिलेशन के मामले में दूसरे नमबर भारत है लेकिन पोटेंशल के मामले में भारत नमबर वन है जहां पर सबसे दा पोटेंशल है बहुत सही जगपर है बिजनस बहुत पावरफुल है जहां से पूरा जीवन बदल सकता है आपके सामने देर सारे उधारण हैं यह मान सम्मान रोर सोहरत रुत्वा आज आपने टाइगर का देखा ठाकुर शाप का देखा यह नोकरी में सिपाई तो होंगा है टाइगर सिपाई को सलूट मारना पड़ता है पाविस्तार होटल में आगरा की सब शान है जेपी होटल यहां पर इनका सम्मान हो रहा है एक हजार लोग आज इनके सम्मान और गौरों को बढ़ाने के लिए आपर पहुंचे हैं यह मान सम्मान शोहरत रुत्वा यह पावर है बिसनस की पैसा तो मिलता ही है यह सब कुछ आपको मिलता है लेकिन शुरुआ तो देनी पड़ती है कितना डायम बढ़ार का नाम रोशन हो जाएगा बढ़ायो विजनस है मेरी और से बहुत बहुत शुफ्राम नाएं एक बात और भी है एक तारी को एक और डायमन बन रहे हैं इन्हीं की तीम में कितनी बड़ी बात है न भलकि यह डायमन बने इनकी ठीम में भी नगीन और त्यार हो जान पा रहा हूं और और आर बोलो आप यह रवीर एंजन मेरे को पहली बार मिल रहा है और मुझे बोल रहा है टाइकर के हमारी टीम में गुरुजी दो डायमेंड यह ताकत है बिजनस की है कि नहीं है और एक दिन ऐसा होता था कि मैं सो लोगों के पास जाता था फिर भी दो भी मुश्किल से जुड़ते हैं और यह बिजनस की ताकत है बिजनस क्या दे सकता है आप अंदाजा नहीं लगा सकते लेकिन सुरुआत के एक साल दो साल तीन साल चार साल जो स्ट्रगल है वह आपको मजबूद बनाएगा और आपके जीवन को बदल कर देगा आपके मामले में विजन के मामले में पूरे भारत में नंबर वन टीम है और ऐसी टीम को आप इस्सा है मैं आपको बदाई देना चाहता हूँ जितने भी आपके अप्लाइन है सभी बहुत ही दंदाल रिटर है मुझे फक्र है मैं जब भी इस टीम में आता हूँ मैं पूरे भारत म का हिस्सा हैं आपका डायमंड बननाते हैं और आप सभी को धन्यवाद देना चाहता हूँ इतना प्यार और सम्मान आपने दिया और मुझे मालूम हैं आप सभी भी भविशिक डायमंड हैं शायद रवी रंजन जी भी और इनके साथी जो कुल सभी कल आपका अब बनयांगे जिसके साथां किव रहाँ हूंगे और वहा थे ने पा रहे हों गया और आपको व्हूंते बॉट अच्छा लगा और एक ही बात बदना जाता हूँ टीम बहुत अंदार है बिजिस बहुत अंदार है आप ही दंदार हो बस शुरुआत करने की जुरूत है दंदारी के साथ में तो थैंक यू वेरी मच और बहुत अच्छा लगा और मुझे मालू में बहुत जल्दी आपका नाम मेरे कानों तक गुंजेगा कि सर उ कुछ दिन वो सक्स बैठे थे और वो भी डामेंड बन गए ऐसे पता चलने वाला है तो थैंक यू वेरी मच विशु आल दिवेस्ट और गो डामेंड थैंक यू अब कुछ सीखने की बारी है तो मैं जरूर रिक्विस्ट करूंगा हमारे वॉलेंटी